हेलो फ्रेंट्स मेरे चैनल में आपको बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंट्स आज मैं आपको यह वाला डिजाइन बताने वाली हूँ बहुत आसान डिजाइन है जिसको विगनर्स भी आसानी से बना सकते हैं चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं फ्रेंट्स इस डिजाइन को बनाने के लिए हम कितने भी फंदे डाल सकते हैं और अपना डेजाइन स्टार्ट कर सकते हैं सबसे पहले आप बॉर्डर बना लिजे यह मारा डेजाइन सीधी तरफ से शुरू होगा बॉर्डर बनाने के बाद हमने सेकिन कलर को अटेच्च कर लिया है प्याला फंदा हमने सीधा बुना धागा अपनी तरफ करेंगे और एक फंदा उल्टा धागा पीछे करके एक फंदा हम सीधा बुनेंगे धागा अपनी तरफ करके एक फंदा उल्टा धागा पीछे करके एक फंदा हम सीधा बुनेंगे दागा अपनी तरफ करके एक फंदा उल्टा दागा पीछे करेंगे एक फंदा हम सिधा बुनेंगे दागा अपनी तरफ करके एक फंदा उल्टा इस तान डिजाइन के हमारी फर्स्ट रोग कम्प्लीट हो गई है अब आते हैं सेकंड रोग एक रंग हमारा चार लगनें में चलेगा पूरी रोग को हमने उल्टा उल्टा बुनना है अब आते हैं थर्ड रोग सीधी साइड पूरी रोग को हमने सीधा सीधा बुनना है इस तान थर्ड रोग को पूरा सीधा बुनके हमने कम्प्लीट कर लिया है अब आते हैं फूर्थ रोग वैक साइड पूरी रोग को हमने कम्प्लीट करना है इसने चार लाइने बनके हमारी कम्प्लीट हो गई है अब यहां पे चार लाइने भी बना सकते हैं लेकिन यहां मैंने चार लाइने में डिजाइन बनाया है अब हमने उनका कलर चेंज कर देना है अब यह डिजाइन हमारा फिर से रिपीट हो रहा है एक फंदा सीधा बुना धागा अपनी तरफ करके एक फंदा हमने उल्टा बुन लिया धागा में पीछे करेंगे पुरी रोक को में आसे ही बुनना है अब डीजैन अन्हें फिर से रिपीट किया है बैक साइड के पूरी रो हम उल्टी भुनेंगे क्रीम कलर हमारा चार लैनों में चलेगा और आगे के चार लैनों में हमने रैट कलर से भुनना है अब आते हैं फ़रंट साइड पूरी रो को हमने सिधा सिधा भुनना है बेक साइड की पूरी रोह हमने उल्ट उल्टी बुननी है इस तरह चार लाइनों में डिजाइन बनके हमारा कम्प्लीट हो गया है आगे आपने ऐसे रिपीट करते जाएंगे तो आपको खुश्वरा सा डिजाइन बनके तयार हो जाएगा यहाँ पे मैंने जो टीजाइन बनाए है यहाँ पे मैंने च्या लाइनों में बनाएा है आप देख सकते कितना प्यारा लग रहाए यह नौन उमबर के सीलाइट से बनाया है यह डीजाइन को एक बार ट्रे जरूर करियेगा यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक और शेर करें थैंक यू